गाईज अगर आप यूस करते हो WandaShare Filmoda का कोई भी वर्शन जो वीडियो एडिटिंग परपस के लिए होता है तो हम लोग जब भी इंपोर्ट करते हैं 1080P Resolution का कोई भी फाइल तो वो बहुत इजीली इंपोर्ट हो जाता है लेकिन जब भी हम लोग 4K content या फिर Ultra HD content प्लस हम लोग इंपोर्ट करते हैं तो हमें एक मिलता है pop-up window and pop-up में लिखा हुआ होता है HEVC codec must be installed to use this feature इसका मतलब है 4K editing हम लोग नहीं कर सकते हैं and ok click करने के बाद हमें ये redirect करता है एक Microsoft के website में जहां पे हमें इस software को buy करना पड़ता है HEVC video extension and price है almost आज के date में एक डॉलर के आसपास लेकिन इसी को अगर हम लोग copy कर लेते हैं and Google में search button में हम लोग paste करने के बाद अगर हम लोग search कर देते हैं तो हम लोग ये software free में install कर सकते हैं first website है Microsoft का जो यही वाला website है लेकिन हम लोग जो second वाला website है www.freecodex.com इसमें click करेंगे and इसका link मैं description में डाल दूँगा ताकि आप लोग directly link से इसको download कर सको तो download में click करने के बाद कुछ इस type का website हमें redirected हो जाता है and यहाँ पे 4 या 5 लिंक दिया हुआ रहता है आप कोई भी link में click कर सकते हो क्योंकि मेरा system 64 bit का है इस link में click करने के बाद यह देख सकते हो आप लोग download हो गया इसे हम लोग आप install कर देंगे installing process बहुत ही easy है just click on it and after install it and install करने के बाद यह install हो जाएगा बहुत ही easy way में and after that just close करना है अब हम लोग wonder share filmoda में बापस जाते हैं and then हम अगर click करते हैं यहाँ पर and 4K कोई content को हम लोग import करने की कोशिश करते हैं आप magical way में देख सकते हो के 4K content यहाँ पर easily import हो गया now drag it and edit as per your wish now कोई भी resolution आप select कर सकते हो and इसे edit कर सकते हो so guys अगर video helpful रहा make sure you subscribe to our channel hit the bell icon and अपने beloved people के साथ जरू share के जिए and मैं description में यह जो website है इसका link दे दूँगा thank you for tuning you to pn days